दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English Babu पर और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक नए वीडियो लेकर। तो दोस्तों आज ये मैं लेके आया हूँ आपके लिए एक हिंदुस्तान टाइम्स एक न्यूज़ आर्टिकल जिसे मैं करने वाला हूँ हिंदी में ट्रांसलेट। तो दोस्तों हमेशा की तरह फिर आपसे रिक्वेस्ट है इसे बिल्कुल भी स्किप करके ना देखें, क्योंकि ना मैं इसे सिर्फ ट्रांसलेट करूँगा बल्कि यहाँ पर मैं आपको हर वर्ड की मीनिंग भी बताने वाला हूँ। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है इसे ध्यान से सुनें और अगर पॉसिबल हो तो कॉपी पेन लेकर बैठें ताकि आप हर word meaning को नोट कर सकें। तो चलिए दोस्तों शुरू करता हूँ मैं आज की ये रिपोर्ट। सबसे पहले हेडलाइन देख लेते हैं। हेडलाइन क्या है इसकी? मैन हिज गर्लफ्रेंड, व्यक्ति और उसकी girlfriend, killed aunt after two failed attempts. इसका मतलब क्या हुआ, जो व्यक्ति है और उसकी गर्लफ्रेंड है और उसने अपनी आंट को मार दिया आफ्टर टू फेल्ड अटेम्प्ट्स, मतलब कि दो फेल अटेम्प्ट्स के बाद। Robbed her house, robbed her house मतलब उसका घर लूट लिया। चलिए दोस्तों अब मैं इस स्टोरी को पढ़ना शुरू करता हूँ। A Delhi police crime branch team has arrested a 31 year old man and his girlfriend. Delhi police की जो क्राइम ब्रांच है उसने, अरे दोस्तों यहाँ पर हैज़ और थर्ड फॉर्म है तो ये आ, हमारा एक्ट ये जो है ये प्रेजेंट परफेक्ट का टेंस है। जब भी हैज़ have के बाद थर्ड फॉर्म आती है वो प्रेजेंट परफेक्ट होता है। तो ये हमारा सेंटेंस क्या है, और Delhi police crime branch, Delhi police की की जो क्राइम ब्रांच टीम है उसने अरेस्ट कर लिया है, has arrested a thirty one year old man, इकतीस साल के एक व्यक्ति को, एंड his girlfriend और उसकी गर्लफ्रेंड को, फॉर अलेज्डली मर्डरिंग। अलेज्डली का मतलब होता है कथित रूप से या कथित तौर से, कथित तौर से मर्डरिंग मतलब हत्या के लिए, the man's aunt जो व्यक्ति की आंटी है उनके लिए, at north west Delhi, north west Delhi is east Shalimar Bagh, north west Delhi के ईस्ट शालीमार बाग में। एंड डिकैम्पिंग, दोस्तों ये जो वर्ड है आप इसको नोट कर सकते हैं। डिकैम्पिंग का मतलब होता है रफू चक्कर हो जाना, फरार हो जाना। एंड डिकैम्पिंग और रफू चक्कर हो जाने के लिए विद 15 लाख कैश, 15 लाख कैश एंड ज्वेलरी और जवाहरात ज्वेलरी के साथ, worth over one crore. Worth over मतलब, वर्थ का मतलब कीमत होता है, ओवर वन करोड़ मतलब एक करोड़ रुपए की ज़्यादा कीमत का। ऑफिसर्स अवेयर, ऑफिसर्स अवेयर मतलब जो ऑफिसर्स इस केस से अवेयर हैं, officers aware of the murder, of the murder मतलब इस हत्या से, said on Friday, said on Friday मतलब उन्होंने फ्राइडे को कहा। चलिए आगे देखिए। Police identified the accused, police ने आइडेंटिफाई किया मतलब पहचान की, the accused मतलब आरोपी की, as Madhur Kundra, as Madhur Kundra मतलब मधुर कुंद्रा की तरह, An Amritsar based, Amritsar based businessman, मतलब एक अमृतसर के बिजनेसमैन के तौर पर, हु डिस्ट्रीब्यूटेड, डिस्ट्रीब्यूट का मतलब होता है बांटना, हु डिस्ट्रीब्यूटेड मेडिकल प्रोडक्ट, जो डिस्ट्रीब्यूट करता है मेडिकल, करता था medical products, and, uh, Amarjot Kaur Sandhu 28, और Amarjot Kaur Sandhu 28, a nurse at an Amritsar hospital, एक नर्स, uh, अमृतसर हॉस्पिटल में। चलिए आगे देखते हैं। अकॉर्डिंग टू द ऑफिसर, मतलब कि ऑफिसर्स, अ, अधिकारियों के अनुसार, अकॉर्डिंग होता है अनुसार, कुंद्रा एंड संधू, कुंद्रा और Sandhu wanted out of their respective marriage, वो चाहते थे अपनी रिस्पेक्टिव मैरिजेस से, and were planning to start life, और वो शुरुआत करना चाह रहे थे, वर प्लानिंग मतलब योजना बना रहे, टू स्टार्ट लाइफ अफ्रेश, मतलब अपने जीवन को बिल्कुल शुरू, अ, नए सिरे से शुरू करना चाहते थे। By moving abroad, by moving abroad का मतलब हुआ विदेश, अ, जाकर, मूव का मतलब होता है कहीं चले जाना और अब्रॉड मतलब विदेश, टुगेदर एक साथ, टू फंड दिस शिफ्ट, अ, इस चीज़ को श-, मतलब फंड करने के लिए, पैसा देने के लिए, अ, to fund this shift they targeted Kundra's aunt, और उन्होंने कुंद्रा की आंट को टारगेट किया। रजनी मदान, जिनका नाम यहाँ दिया हुआ है रजनी मदान, अ, पुलिस सेड, पुलिस ने कहा, आफ्टर लर्निंग that, ये जानने के बाद, लर्न का मतलब जानना होता है, आफ्टर लर्निंग दैट ये जानने के बाद, she kept jewellery and large amount of cash at home, अ, ये जानने के बाद कि वो जो ज्वेलरी और जो अमाउंट है वो घर पर रखती थी, she kept मतलब उन्होंने घर पर रखा था। चलिए आगे देखिए। Deputy commissioner of police crime Rohit Meena said, जो deputy commissioner of police, uh, crime है रोहित मीना सैड, उन्होंने कहा द कपल, जो मतलब ये, अ, जोड़ा है, मेड टू फेल्ड अटेम्प्ट, मतलब उन्होंने मेड टू फेल्ड अटेम्प्ट, अटेम्प्ट का मतलब प्रयास होता है, उन्होंने दो प्रयास किए टू किल मदान, मदान को मारने के, on December third and on December nine, मतलब दिसंबर 3 और दिसंबर 9 को। दे वर सक्सेसफुल, और वो सफल थे, इन देयर थर्ड अटेम्प्ट, और अपने तीसरे प्रयास में वो सफल थे। ऑन ट्यूसडे, मंगलवार को, when the, when, uh, the smother, when the smothered the victim, और जब उन्होंने, uh, विक्टिम को मतलब पीड़ित को स्मोदर कर दिया, स्मोदर मतलब है, इसका मतलब दम घोटना, विद अ पिल्लो, पिल्लो मतलब तकिए से। पुलिस सेड, पुलिस ने कहा, द टू देन फ्लेड। दोस्तों फ्लेड का मतलब होता है फरार हो जाना, ये फ्ली की सेकंड फॉर्म है, फर्स्ट फॉर्म होती है flee F L double E, और ये सेकंड फॉर्म है, तो क्या लिखा है, द टू देन फ्लेड, और जो दो थे वो दोनों उसके बाद फरार हो गए, fled to Amritsar, Amritsar with the stolen jewellery, stolen jewellery मतलब चुराई हुई ज्वेलरी के साथ, एंड कैश और पैसे। Both were arrested from an Amritsar बोथ वर अरेस्टेड मतलब दोनों को अरेस्ट कर लिया गया फ्रॉम एन अमृतसर होटल, एक अमृतसर के होटल से ऑन ट्यूसडे, मंगलवार को। पुलिस सेड, पुलिस ने कहा, एडिंग जोड़ते हुए, दैट की ऑल द स्टोलन, जो भी चोरी हुआ, ऑल द स्टोलन कैश, चोरी हुआ हुआ कैश एंड ज्वेलरी और ज्वेलरी वर रिकवर्ड मतलब कि बरामद कर लिए गए। चलिए आगे देखिए। आप पुलिस ऑफिसर, एक पुलिस अधिकारी, on condition of anonymity, on condition of anonymity का मतलब होता है जब व्यक्ति अपनी पहचान ना बताना चाहे। On condition of anonymity said, कहा, दैट की during the previous two attempts, during the मतलब दौरान, मतलब पिछले दो प्रयासों के दौरान, कुंद्रा एंड संधू, कुंद्रा और संधू हैड ट्रेवल्ड टू दिल्ली, उन्होंने दिल्ली में ट्रैवल किया था, हैड ट्रेवल टू दिल्ली मतलब दिल्ली को में आए थे, ट्रैवल किया था, to murder Madan, to murder Madan मतलब मदान की हत्या के लिए, बट लेकिन were unable to gather, were unable मतलब कि असमर्थ थे, to gather the courage, to gather the courage का मतलब था हिम्मत जुटाना, मतलब वो हिम्मत नहीं जुटा पाए to carry out the crime, इस अपराध को करने के लिए, मतलब कि वो पहले भी दिल्ली आए थे लेकिन वो इस अपराध को करने की हिम्मत नहीं जुटा सके। दोस्तों इस वर्ड को आप नोट कर सकते हैं, गैदर द करेज का मतलब होता है हिम्मत जुटाना। चलिए आगे देखिए। मदान 56, मदान ये एज दिया, मदान 50 वॉज फाउंड डेड, वो मदान 56 वॉज फाउंड डेड मतलब उन्हें मृत पाया गया। ये दोस्तों ये एक्टिव पैसिव का टेंस है, जब भी वॉज ओवर के बाद थर्ड फॉर्म आएगी तो वो एक्टिव पैसिव होगा। वॉज फाउंड डेड, और डेड का मतलब होता है मृत, मृत अवस्था में होना, और ये भी एडजेक्टिव है, मतलब उन्हें मृत पाया गया at her East Shalimar Bagh flat, उनके ईस्ट शालीमार बाग फ्लैट में, on Tuesday night, Tuesday night मतलब मंगलवार की रात। पुलिस सेड, पुलिस ने कहा, हर सन उनका बेटा चेतन 25, चेतन जो एज दिए 25 साल, रिटर्न होम, रिटर्न का मतलब है वापस लौटना, रिटर्न होम मतलब घर वापस लौटे, लेट मतलब लेट मतलब देर से, दैट नाइट उस रात, and found the main door of the flat locked, और उन्होंने पाया कि जो घर का मेन दरवाज़ा है लॉक्ड पाया, मतलब उन्हें लॉक्ड मिला, लॉक्ड फ्रॉम आउटसाइड बाहर से, and his mother's phone switched off, और उनकी माँ का phone switch off. He then called the police, he then का मतलब उस, ही फिर देन मतलब उसके बाद कॉल्ड द पुलिस, पुलिस को फ़ोन किया, who broke open the door, जिसने ब्रोक, ब्रेक ओपन की सेकंड फॉर्म है ब्रोक ओपन, इसका मतलब होता है तोड़ के uh, खोल देना, ब्रोक ओपन द डोर मतलब तोड़ के दरवाज़ा खोल दिया, एंड फाउंड द बॉडी, और, और फाउंड द बॉडी मतलब लाश पाई, in one of the bedroom, bedrooms, एक बेडरूम, बेडरूम में, with cash and jewellery missing, with cash and jewellery missing मतलब कि ज्वेलरी और कैश गायब था। चलिए आगे देखिए।
There after उसके बाद a case of murder was registered. Case of murder मतलब कि हत्या का केस वॉज रजिस्टर, रजिस्टर किया गया at the Shalimar Bagh police station, Shalimar Bagh police station में। And the north west district special staff team, और जो नॉर्थ वेस्ट की डिस्ट्रिक्ट स्टाफ स्पेशल टीम थी, वॉज रॉब्ड इन। रॉब्ड इन आप नोट कर सकते हैं, रॉब्ड इन का मतलब होता है किसी को काम पर लगाना, काम में लेना। वॉज रॉब्ड इन, रोप इन किया गया, uh, to solve it. To solve it मतलब इसको सुलझाने के लिए, सॉल्व का मतलब होता है सुलझाना। The crime branch team also begin, दोस्तों ये बिगिन की सेकंड फॉर्म है, बिगिन फर्स्ट फॉर्म होता है, बिगिन सेकंड फॉर्म, इसका मतलब शुरू करना। The crime branch team also begin मतलब क्राइम ब्रांच की टीम ने, अ, शुरू किया। आप पैरेलल इन्वेस्टिगेशन, पैरेलल इन्वेस्टिगेशन एक, एक और मतलब एक दूसरी भी जांच, पैरेलल जिसको बोलते हैं, पैरेलल जिसको इसकी हिंदी आप नोट कर सकते हैं, इसको समानांतर बोलते हैं। Also began a parallel investigation मतलब कि जो क्राइम ब्रांच की टीम थी उसने एक समानांतर जांच भी जारी की। चलिए आगे देखते हैं। इन्वेस्टिगेटर्स स्कैन, जो इन्वेस्टिगेटर्स मैं जांच करता हूँ उन्होंने स्कैन किया। स्कैन होता है खंगालना, छानना। सीसीटीवी फुटेज, सीसीटीवी फुटेज को विच रिवील्ड, रिवील का मतलब होता है जाहिर करना या राज खोलना, जिसने राज खोला दैट की on the day of the murder मतलब हत्या वाले दिन, अ वुमेन एक महिला एंटर्ड द बिल्डिंग, उस मतलब बिल्डिंग में दाखिल हुई एट अराउंड टेन ए एम मतलब, अ, करीब सुबह, अ, दस बजे, followed by a man, followed by a मतलब एक व्यक्ति के, अ, बाद, वेयरिंग अ टर्बन, टर्बन मतलब पगड़ी पहने हुए, at around two P M दो बजे के आसपास, both were seen existing, both were seen, ये भी एक्टिव पैसिव का टेंस है, बोथ वर सीन एग्जिस्टिंग, दोनों को बाहर निकलते देखा गया, एग्जिस्टिंग द बिल्डिंग मतलब बिल्डिंग से बाहर निकलते देखा गया, विद अ बैग, एक बैग के साथ, at around five thirty P M करीब साढ़े पाँच बजे। द स्पेशल स्टाफ टीम, जो स्पेशल स्टाफ की टीम है, ऑल्सो एग्जामिन्ड, ऑल्सो एग्जामिन्ड का मतलब उन्होंने इस चीज़ की भी जांच की, the mobile phone, uh, records, mobile phone records की, ऑफ मदान, मदान की, एंड हर सन्स फ्रेंड्स और उनके बेटे के दोस्तों की, एंड फैमिली और द-, दोस्त और परिवार की। डिस्कवरिंग, डिस्कवर मतलब पाया, uh, that on day of murder और की हत्या वाले दिन, two mobile phones, phone users had visited Delhi for less than a day before. ये पाया कि जो दो, अ, यूज़र हैं मोबाइल के, हैड विजिटेड दिल्ली मतलब उन्होंने दिल्ली में विजिट किया था, for less than a day before, सिर्फ एक दिन पहले, for less than a day before. चलिए आगे देखते हैं। For less than a day before returning to Amritsar, मतलब कि उन्होंने, अ, अमृतसर लौटने से पहले सिर्फ एक दिन पहले ट्रैवल किया था। चलिए आगे देखिए। One phone in question, one phone in question मतलब जिस बारे में, जिस मोबाइल के बारे में बात हो रही है, जो सवाल के घेरे में है, वॉज रजिस्टर्ड इन कुंद्राज नेम, वो किसके नाम पर रजिस्टर था, कुंद्रा के नाम पर। यहाँ लिखा है कुंद्रा, रजिस्टर्ड मतलब उनके नाम पर रजिस्टर था। हाउएवर, हालांकि, he was not a Sikh, वो, uh, he was not a Sikh का मतलब है वो एक सिख नहीं थे।
He was not a Sikh. We found, we found का मतलब वो हमने पाया, दैट की the owner of the another phone, जो ऑनर है मतलब मालिक है दूसरे फ़ोन का, हैड ट्रेवल्ड टू दिल्ली, मतलब उसने दिल्ली में ट्रेवल किया था, द सेम टाइम उसी समय, the police officer quoted above said, मतलब पुलिस ऑफिसर ने इस चीज़ को कोट किया, कहा, अबव सेड। चलिए आगे देखिए, वी लेटर, लेटर डिस्कवर्ड, हमने बाद में पाया, डिस्कवर का मतलब होता है कोई चीज़ पाना, पता चलना। वी लेटर डिस्कवर्ड दैट की टू मिसलीड, मिसलीड का मतलब होता है गुमराह करना, टू मिसलीड मतलब गुमराह करने के लिए, the police, to mislead the police, police को गुमराह करने के लिए, एंड अवॉइड, और अवॉइड करने के लिए हिज आइडेंटिफिकेशन मतलब अपनी पहचान को अवॉइड करने के लिए। कुंद्रा वोर, ये वियर की सेकंड फॉर्म है, इसको वोर पढ़ते हैं, डब्ल्यू ओ आर ई, और इसका मतलब है पहनना। कुंद्रा वोर, कुंद्रा ने पहनी अ सिख टर्बन, एक सिख पगड़ी, इन अमृतसर, अमृतसर में, एंड पेड फिफ्टी, पे का मतलब, पेड का मतलब होता है किसी को पैसे देना, पेड फिफ्टी रुपीज़ फिफ्टी मतलब पचास रुपये दिए, टू द पर्सन व्यक्ति को, हु टाइड इट, टाई का मतलब बांधना होता है और ये सेकंड फॉर्म है, टाइड बोलते हैं इसको। हु टाइड इट मतलब जिसने ये बांधी, इट अराउंड हिज हेड, जिसने उसके सर पर पंद्रह, प-, पगड़ी बांधी उसे उसने पचास रुपये दिए। Said a second police officer, second police officer ने कहा। चलिए आगे देखिए, सस्पिशियस, सस्पिशियस मतलब होता है शक होना। अबाउट कुंद्राज रोल, कुंद्रा की भूमिका के बारे में। अ क्राइम ब्रांच टीम, एक क्राइम ब्रांच की टीम लेफ्ट फॉर अमृतसर, अमृतसर के लिए निकली। अ, ये लीव की सेकंड फॉर्म है लेफ्ट, इसका मतलब था रवाना होना या निकलना। तो क्या, क्या मतलब हुआ, क्राइम ब्रांच टीम लेफ्ट मतलब रवाना हुई फॉर अमृतसर, अमृतसर के लिए, एंड वेंट और गई टू हिज हाउस, उसके घर पर। बट लेकिन फाउंड, ये भी सेकंड फॉर्म है फाइंड की, पाया, फाउंड हिम मिसिंग और उसे गायब मतलब वहाँ से गायब पाया। दे, अ, दे मतलब वे देन यूज्ड टेक्निकल सर्विलियंस, उन्होंने टेक्निकल सर्विलियंस का इस्तेमाल किया, यूज मतलब इस्तेमाल करना सेकंड फॉर्म है। टू लोकेट हिम, लोकेट का मतलब होता है पता लगाना, टू लोकेट हिम उसे, उसके, उसको लोकेट करने के लिए। अरेस्टिंग हिम, लोकेट हिम उसे लोकेट करने, अरेस्टिंग हिम उसे गिरफ्तार करने के लिए। And Sandhu from a hotel, और संधू को एक होटल से, वेयर जहाँ, दे वर स्टेइंग जहाँ वे रह रहे थे, विद द स्टोलन कैश मतलब चुराए हुए पैसों से, स्टोल मतलब चुराए हुए, एंड ज्वेलरी जहाँ वो चुराए हुए पैसे और ज्वेलरी के साथ रह रहे थे। चलिए आगे देखिए, as Kundra visited hospital, as Kundra visited hospital मतलब जैसे कुंद्रा ने, अ, हॉस्पिटल में विजिट किया मतलब गया, फॉर बिजनेस, बिजनेस के लिए, ही बिकेम फ्रेंड्स विद संधू, वो संधू के साथ दोस्त बन गया, with friends, uh, friends with Sandhu and entered entered a relationship, और वो एक संबंध में आ गया, मतलब दाखिल हो गया रिलेशन में, एक संबंध में, विद हर, उसके साथ। Three months ago, three months ago मतलब हुआ तीन महीने पहले। दे प्लान्ड मतलब उन्होंने, प्लान का मतलब योजना बनाना, सेकंड फॉर्म में प्लान, दे प्लान्ड उन्होंने योजना बनाई टू मैरी, शादी की, एंड सेटल अब्रॉड, और सेटल अब्रॉड मतलब विदेश में बस जाने की, सेटल होता है किसी जगह बस जाना, बस जाना, एंड सेटल अब्रॉड मतलब विदेश में बस जाने की। They committed the crime, commit का मतलब होता है कोई काम करना, सेकंड फॉर्म में committed, they committed the crime मतलब उन्होंने अपराध किया, they committed the crime for money, पैसों के लिए। डीसीपी मीना एडेड, डीसीपी मीना ने इस बात को जोड़ा। तो चलिए दोस्तों, आज की इस रिपोर्ट में जो इस हिंदुस्तान टाइम्स से थी, मैंने आपको पूरी ट्रांसलेट करके बताई है और मैंने कोशिश की है आपको हर वर्ड की मीनिंग बताने की। और मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़रूर लाइक करें और दोस्तों कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। जब आप कमेंट करते हैं मैं उन कमेंट्स को पढ़ता हूँ, और अगर आपके कोई सजेशन हो, सुझाव हो तो उसको भी आप मेंशन करें ताकि मैं इस वीडियो में और भी आगे सुधार कर सकूँ। दोस्तों यहाँ तक सुनने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय।